नमस्कार दोस्तों, कहानियों की श्रृंखला में आज सुनेंगे लोकप्रिय कथाकार दीपक शर्मा जी की कहानी बांकी। तो आइए सुनते हैं कहानी। अपने बांकपन और सौंदर्य को लेकर बुआ बेशक शुरू से बहुत सतर्क रहती आई थी, किंतु जब से एक टीवी चैनल ने अपने पुरस्कार समारोह में उन्हें बेस्ट भाभी की ट्रॉफी थमाई थी, वे कुछ ज़्यादा ही चौकस हो चली थी। उस दिन अपने कमरे की श्रृंगार मेज के सामने खड़ी होकर उन्होंने मुझे बुलाया और बोली, इधर देख तो मेरे गालों में झोल पड़ रहे हैं, आंखें अंदर धसक रही हैं, ठुड्डी गर्दन की ओर ढलक आई है और जबड़े तो अपनी परिरेखा से बाहर निकल भागे हैं। मैं अब फेस लिफ्ट करवाना चाहती हूँ। अभी? मैंने हैरानी जताई, अपने इस चवालीसवें साल में। उम्र में उनसे सत्रह वर्ष छोटी होने के बावजूद मैं उनकी अंतरंग सहेली भी हूँ और सलाहकार भी। यूं भी एक डेंटिस्ट होने के नाते कॉस्मेटिक सर्जरी की जानकारी तो रखती ही हूँ। क्यों नहीं? बुआ का स्वर आक्रामक हो आया। तुम देखती नहीं, मेरी उम्र वाली कितनी ही अभिनेत्रियों ने अपनी पलकों पर चिहुट लगवाई है, अपनी नाक सीधी करवाई है, अपने माथे की रेखाएं हटवाई हैं, अपनी अगाड़ी पिछाड़ी सिलिकॉन तहें चढ़वाई हैं, दूरी हो गई अपनी ठुड्डी से चर्बी मिटवाई है। मगर बुआ, उन्हें लिफ्ट की ज़रूरत थी, आपको नहीं। और वह छटाई कटाई खतरे से खाली नहीं होती। सर्जन की छुरी अगर गलत नस पर चल जाए तो चेहरे की मांसपेशियां अपनी हरकत तक खो सकती हैं और सबसे ज़्यादा खतरा तो कान वाली नस के कटने का रहता है, जिसके सहारे हम सुना करते हैं, और कई बार तो कान अपनी जगह छोड़कर नीचे उतर आते हैं। जिस सर्जन से मैं सलाह लेकर आई हूँ उसकी छुरी गलत जगह पर नहीं जा सकती। वह कई स्त्रियों के माथे, नाक, पलकें, गाल और ठुड्डियाँ सजा संवार चुका है। बुआ ने कहा, आप सर्जन के पास हो भी आई बिना पापा और बाबा से सलाह लिए? परिवार में मेरी माँ नहीं है पिछले दस साल से, कैंसर ले गया था उन्हें, और अब घर में हम चार जन ही रह गए हैं। मैं कुल जमा चार साल की थी जब बुआ अपने विवाह के तीसरे दिन इधर हमारे पास लौट आई थी स्थायी रूप से यहाँ टिकने हेतु। इक्कीस साल की अपनी अल्प आयु में, तेईस वर्ष पहले की किसी तारीख में, और दादी उसी वर्ष में चल बसी थी।
उनसे मुझे सर्जन की फीस थोड़ी न लेनी है जो उनकी सलाह सुनूं या पूछूं। बुआ गंभीर हो चली। मेरे दादा और पिता से बुआ बहुत कम बात करती हैं, नाराज रहती हैं उनसे। कहती उन्होंने ही उन्हें फ्लॉप फिल्में दिलवाई, दिवालिया ससुराल दिया। असल में उनके बचपन के समय दादा की आर्थिक स्थिति डांवाडोल रहा करती थी। वह फिल्मों में एक कैमरामैन रहे हैं और उस समय फिल्में उन्हें कभी मिलती तो कभी नहीं भी मिलती। ऐसे में वह मेरे पिता के साथ बुआ को भी फिल्मों में काम दिलवाने लगे थे, किंतु बाल कलाकार के रूप में मेरे पिता ही सफल रहे थे, बुआ नहीं। बल्कि मेरे पिता तो आज भी बतौर चरित्र अभिनेता अच्छी चांदी काट रहे हैं, जबकि बुआ को दो तीन फ्लॉप फिल्मों के बाद फिल्में कभी मिली ही नहीं, न तब न बाद में। और संयोग की बात, बुआ का विवाह भी ठीक नहीं बैठा था। अपने जिस प्रोड्यूसर मित्र को दादा ने अपना समधी बनाया था, उसने बेटे के विवाह के दूसरे ही दिन आत्महत्या कर ली थी अपने दिवालिया करार किए जाने पर। और जब अमंगल उस घटना के लिए बुआ ही को उत्तरदायी मानकर इधर लौटा दिया गया था, तो अचानक समाप्त किए गए उस विवाह का विधिवत तलाक में परिणत होना फिर अनिवार्य तो रहा ही था। और यह किसी कौतुक से कम नहीं था कि तलाक का वह नाम पत्र बुआ का भाग्य पलट गया था, स्वरूप बदल गया था और यह संभव बनाया था आकस्मिक उभर रहे सन नब्बे के उस दशक के नए सैटेलाइट चैनलों ने और उनकी बहार लूटने वाले नए पुराने निर्माता निर्देशकों ने, जो बहत्तर घाट का पानी पीने वाले सीरियल पर सीरियल बनाने में लग गए थे। चार धन पाँच बराबर नौ, और बुआ को जीविका भी मिली और ख्याति भी। न केवल दी गई अपनी भूमिका के साथ ही बुआ न्याय करती, बल्कि उससे अर्जित होने वाले पारिश्रमिक से भी। इधर कमाती उधर उड़ा देती। देशी विदेशी बाजारों में, ब्यूटी पार्लरों में, सैर सपाटों में, कभी देशी कभी विदेशी। पारिश्रमिक उन्हें मिलता भी खूब, कभी मुट्ठी भर तो कभी अंजुली भर। आज तुम्हें मेरे साथ चलना है। उस समय मैं अपने क्लिनिक के लिए तैयार हो रही थी जब बुआ मेरे पास आई और बोली, आज मैं अपनी फेस लिफ्ट करवा रही हूँ। प्लास्टिक सर्जन के नर्सिंग होम में मेरा कमरा बुक हो चुका है, साथ ही एक निजी नर्स भी पूरे एक महीने के लिए। ऐसे कैसे चल देंगी बुआ? मैं घबरा उठी। इतनी रिस्की सर्जरी, और वह भी उस दिन जब दादा नासिक में है और पापा जयपुर। उस दिन वे दोनों ही आउटडोर शूटिंग पर शहर से बाहर थे। अगर वह शहर में होते तो भी क्या मैं उन्हें बताती? कतई नहीं। बुआ अपनी स्वतंत्रता को जब तब अराजक हो लेने देती।
मगर बुआ, आप अच्छी भली सुंदर लगती तो हैं, क्यों अपने इस सुंदर चेहरे को जोखिम में डालना चाहती हैं, दांव पर लगाना चाहती हैं? मुझे कपकपी छिड़ गई। कोई जोखिम नहीं, बुआ हंसने लगी। सब देखा भाला है, जाना बूझा है। जो खतरे हैं वह सब पचास पार वालों के लिए हैं, मेरी उम्र वालों के लिए नहीं। नहीं बुआ, दादा और पापा का भी आपके पास बने रहना बहुत ज़रूरी है। तुम मेरे साथ चलो और बहस बंद करो। बुआ ने लाड़ से मेरे कंधे घेर कर मुझे तैयार कर लिया। नर्सिंग होम पहुंचकर हम पहले बुआ के आरक्षित कमरे में ही गईं अपना सामान टिकाने। थोड़ी देर में वह नर्स आ पहुंची जिसे बुआ ने अपने लिए तय कर रखा था। बुआ को ऑपरेशन के लिए उसी ने तैयार किया, नर्सिंग होम का गाउन व पाजामा पहनवाकर। उसी के साथ हम सर्जन के ऑपरेशन थिएटर की ओर बढ़ चली। सर्जन फुर्तीले शरीर और चौकस चेहरे के स्वामी थे, पचास और साठ के बीच, आत्मविश्वास से भरपूर। यकीन मानो, वे मेरा कंधा थपथपाकर बोले, आपकी बुआ के साथ कोई दुर्घटना नहीं हो सकती। कितनी ही लड़कियों के लिपोसक्शन व डर्माब्रेजन कर चुका हूँ। Chemical peels, laser treatment, Botox वगैरह सब खूब जानता समझता हूँ। मगर मैंने पढ़ रखा है सबसे ज़्यादा खतरा कान वाली ऑरिक्यूलर नर्व कटने का रहता है, जिसके सहारे हम सुना करते हैं, और कई बार तो कान अपनी जगह छोड़कर नीचे उतर आते हैं। एक सेंटीमीटर तक और दस डिग्री तक उनका कोण भी बदल सकता है। आप दांतों वाली हैं, हमारी फेस लिफ्ट के बारे में उतना नहीं जानती जितना हमें मालूम रहता है। सर्जन गंभीर हो चले। आपको बता जरूर सकता हूँ कि मुझे तीन लैंडमार्क्स पर काम करना है। इनके चेहरे की प्लेटिज्मा शीट पर, जिसकी मांसपेशी के तंतु इनकी हंसली से लेकर इनके जबड़ों तक फैले हैं। इनके चेहरे के नेसोलेबियल फोल्ड्स पर, जहां इनकी गालों की उतर आई चर्बी इनकी नासिकाओं और होठों पर परतें जमा रही है, और इनकी ओकुलाई पर, जहां आंख वाली मांसपेशी की और ओक्यूलैरिटी चक्रिका के किनारे इनकी आंखों के आसपास झुर्रियां सी ले आए हैं। The crow's feet. आप लिफ्ट की कौन सी टेक्निक प्रणाली पर जाएंगे, मैक्स या फिर पुरानी पारंपरिक ही? मैंने सर्जन पर जतलाना चाहा कि फेस लिफ्ट के विषय में मैं भी पूरी जानकारी रखती हूँ, पारंपरिक सर्जरी का मुझे ज़्यादा अभ्यास है। सर्जन चिढ़ गए। मैक्स पर क्यों नहीं आ जाते, जबकि वह तकनीक आपसे साढ़े तीन घंटे की बजाय अढ़ाई घंटे ही लेती है।
और फिर उसका रिकवरी टाइम भी कम है। पेशेंट तीन चार सप्ताह लेने के बजाय दो तीन सप्ताह ही में अपना आपा पुनः प्राप्त कर लेता है। रक्तस्राव और नर्व डैमेज का खतरा भी कम उठता है, मैंने कहा। हम चलें? मेरी बात सुनी अनसुनी कर सर्जन ने बुआ की ओर इशारा किया। Best of luck. लक मेरे साथ है। बुआ सर्जन की ओर देखकर मुस्कुराई, वशीभूत। उनके चेहरे पर चमक थी, हुलस था, प्रतीक्षा थी, तरुणाई के पुनर्जात की, यौवन के पुनरागमन की। बुआ ऑपरेशन थिएटर गई तो मैं उस दूसरे कमरे में चली आई जहां वह टीवी रखा था, जिसके स्क्रीन पर ऑपरेशन की पूरी प्रक्रिया टेलीकास्ट होने वाली थी। उस टीवी के सामने ही एक सोफा भी पड़ा था जहां मैं जा बैठी। बुआ जब बेहोशी में जा चुकी तो सर्जन अपने दल के साथ उनके चेहरे पर झुक लिए। दस्ताने वाले अपने हाथ आगे बढ़ाए। छुरी उनके पास पहुंची और बुआ के कान के अग्रभाग से उनकी हेयर लाइन केशिका तक एक चीरा लगा लाई। फिर वह घूमकर उनके कान के निचले और पिछले भाग से होती हुई उनकी गर्दन की पीछे वाली हेयर लाइन पर जा पहुंची। उन्हीं हाथों में फिर स्कैल्पेल आ जुड़े, जिन्होंने बुआ की गर्दन और गालों की त्वचा से उसके नितल वाले सबसे नीचे वाले टिश्यूज ऊतकों को उससे अलग कर दिया। बह रहे खून के बीच उन ऊतकों को स्वेटर सीवन से फिर कसा गया, उनकी अति मात्रा को निकालते हुए। बुआ के रक्त सने चेहरे पर नए घाव आ लगे। अब त्वचा को दोबारा उन ऊतकों पर जमाया गया, अतिरिक्त त्वचा को साथ साथ हटाते हुए। इस बीच लहू का बहाव बढ़ता चला गया था और फिर त्वचा पर बन आए घावों को स्टेपल्स से अभी टांका ही जा रहा था कि टीवी अचानक बंद कर दिया गया। मैं ऑपरेशन थिएटर की ओर लपकी तो मुझे बाहर रोक दिया गया। बताया गया, ज़्यादा खून के बहते रहने से बुआ का केस इमरजेंसी ले आया था। उसी समय मैंने पापा और दादा को सारा हाल कह सुनाया अपने मेल से। ऑपरेशन थिएटर से बाहर आने में बुआ को सात घंटे लगे और जब वह बाहर लाई भी गई तो अचेतावस्था ही में। उनके सिर और चेहरे पर पट्टियां बंधी थीं और उनके कान के पीछे और त्वचा के नीचे एक पतली ड्रेनेज ट्यूब नलिका लगाई गई थी, जिसे वहां जमा हो रहे खून को खींचते रहना था। नलिका तीसरे दिन हटाई जानी थी और पट्टियां पांचवें दिन। आगामी पांच दिन गहरी उलझन और चिंता में बीते।
इस बीच मेरे दादा और मेरे पापा भी वहां आ पहुंचे थे। अपनी घबराहट व अप्रसन्नता मेरी किम कर्तव्य विमूढ़ता में जोड़ते हुए। पट्टियां हम तीनों की उपस्थिति में खोली गईं, लेकिन नलिका ज्यों की त्यों लगी रही। बुआ का चेहरा पीला था, विक्षत था, सूजा हुआ था। पिता और भाई का सामना करना बुआ के लिए दुष्कर रहा। पहली बार मैंने उन्हें उन दोनों से भय खाते हुए देखा और आंखें चुराते हुए। वे दोनों भी भौचक थे, न अपनी आंखें सीधी कर पा रहे थे, न नीली पीली। मुझे भी चुप लग गई थी। न बुआ को भला बुरा सुना सकती थी, न सर्जन को, जो बुआ को ढाढ़स बंधा रहे थे। निश्चित लक्ष्य का परिणाम आने में समय लगता है। यह सूजन, ये निशान, ये पपड़ियाँ तीन चार माह में विलीन हो जाने वाली हैं। मगर बुआ स्तंभित लेटी रही थीं, जड़वत, अपने गालों की भांति, जो उन्हें अब मुस्कुराने नहीं दे रही थी। बुआ वहां पूरा एक माह रही, संपूरित वीर भाव से, प्रत्याशा निराशा अंगीकार करती हुई पूरी तरह। मगर घर लौटने तक जान चुकी थी सर्जन का आश्वासन एक स्वांग भर था। उनकी त्वचा पर लगे घावों के, हेयर लाइन की तोड़ मरोड़ के, कानों से छेड़छाड़ के सभी क्षत चिन्ह स्थायी बने रहने थे। रस्सी जैसी वह सूजन भी जो उनके कान की तह से शुरू होती हुई उनकी ठुड्डी के नीचे आन बैठी थी। अनियमित हो चुकी उनके चेहरे की परिरेखाओं के विरूपण में वृद्धि करती हुई। किंतु वाहवाही की बात यह रही कि फेस लिफ्ट के अतिचार के उस प्रकटन ने उनकी हिम्मत नहीं तोड़ी। उन्होंने अपने को पुनः अन्वेषित किया, मीमांसात्मक अपने नए खेले से। प्रतिभावान एक अभिनेत्री के रूप में बन चुकी अपनी प्रतिष्ठा बनाए रखने में उनका चेहरा ही उनके आड़े आ सकता था। उनकी प्रतिभा तो नहीं, उनकी कलम तो नहीं, उनका व्यक्तित्व तो नहीं। और वह लिखने लगी टीवी ही के लिए नाटक, कथोपकथन, संवाद, और जीतने लगी नई ट्रॉफियां बेस्ट राइटर के रूप में, अपने पेन नेम साहित्यिक उपनाम के उपलक्ष्य में जो उन्होंने स्वयं चुना था, बांकी। तो ये थी कहानी। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर मेरे द्वारा सुनाई हुई कहानियाँ आपको अच्छी लगती हैं और आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और अपने दोस्तों और परिचितों में शेयर भी करें। बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।